मुख बंद रख अपना एक शब्द और नहीं बोलना चले जा यहां से रेकल जा गुस्से में ऐसा कहने वाली मेरी मा है और पास में जो चुपचाप खड़े हैं वो मेरे पापा है और शादी का जोड़ा पहन कर जो खड़ी है वो मेरी मंगेतर है और ये दोनों उसके माबाप हैं आखिर में मैं बाहर आ रहा हूं अक्सर मेरे पापा को गुस्सा आता है लेकिन फिर भी मैं हर हफ्ते एक घर आता रहता हूं लेकिन पहली बार मेरी माँ को गुस्सा आया और उन्होंने मुझे घर से निकाल दिया और ये सब कैसे हुआ जानना है आपको यह मेरे पापा जो मुझे स्कूल रॉप करने के लिए नहीं जा रहे हैं बलकि अपने साथ मुझे स्कूल लेकर जा रहे हैं हमारे मैथ्स टीचर सारे स्टूड़न्स को पनिश्मेंट दे रहे थे सिर्फ मुझे ही उन्होंने क्लासरूम में बठा कर रखा ये सब क्या है मधुजी इन सब को पनिश्मेंट दे रहे हैं सिर्फ मेरा बेटा क्लास में है दर असल वो आपका बेटा है ना इसलिए मैंने ये क्या सर आप खुद खड़े हो गए कहा था ना मेरा बेटा इसलिए पनिश्मेंट नहीं दी अब उसकी पनिश्मेंट मैं भर रहा हूँ इसलिए उस दिन से मेरे पापा और सब लोगों ने मिलकर मेरे साथ 2020 मैच खिलना शुरू कर दिया एक बात इनको समझ में नहीं आती कि वो लोग कितनी भी जोरदार बैटिंग क्यों ना कर ले लेकिन मुझसे नहीं जीत सकते पर एक जगा हमेशा मेरी हार ही हुई मेरे पापा के एक दोस्त हैं जो विशा का पतनम में रहते हैं पापा ने उनकी बेटी को हमारे घर में रख लिया मेरी जगा के साथ-साथ पापा के दिल में भी इसने अपनी जगा बना ली ये फोटो में जो हैं वो मेरी दादी मा हैं और पापा के दोस्त ने दादी के नाम पे ही अपनी बेटी का नाम रख लिया देखा न, मा की फोटो को कैसे परणाम कर रही है बेटी मेरी मा की emotional expression से पता चल गया कि अब इस घर में मेरी क्या हालत होने वाली है इनका नाम सदानंद है पापा के दोस्तों में यही एक हैं जो पापा को ओए रे बे करके बुलाते हैं इतने अच्छे फ्रेंड्स हैं वो थो ठीक है लेकिन घर के पास का स्कूल छोड़कर अपनी बेटी का दाखिला हमारे स्कूल में करवाया और बता तेरा बेटा कैसा है पता नहीं है मेरे बेटी का क्या होने वाला है यह मेरे दादा जी की पाँच एकर जमीन है जिस उन्होंने बहुत मेहनत से बनाया वो हमेशा कहते थे कि हर इंसान को खेती बाड़ी जरूर करनी चाहिए अरे भाईया इस बार तो फसल बहुत अच्छी हुई है और एक एक एकड़ में एक लाग के हिसाब से मुनाफावा है यह सुनने के बाद मेरे दिल में मैंने एक बात की गाट बान ली थी कि अगर लाइफ में मैं कुछ करूंगा तो खेती ही करूंगा सुदागर खड़ा हो जा तू बड़े होकर क्या बनेगा दॉक्तर बनूंगा टीचर बनूंगी सर पुलिस ए विश्नो खड़े हो जाओ तू बड़े होकर क्या बनेगा मैं खेती बारी करके अच्छा किसान बनोंगा सर ये जवाब सुनकर मेरे पापा एकदम शौक हो गए बेटा मैंने ये क्या सुना कि तु खेती बारी करना चाहता है ऐसा नहीं बोलते अगली बार कोई पूछे ना तो कहना कि मैं अच्छे से पढ़ लिखके अच्छी नौकरी करना चाहता हूँ इसके बाद मैंने अपनी मा को दादा जी की कही हुई बात कही कि हम किसी और जगा नौकरी करके अपने ही पैसे से अपना अनाज क्यों खरीदें हमें अपना अनाज खुदी हुगाना चाहिए ये जवाब सुनने के बाद मेरी मा ने मुझे सिर्फ खाना खिलाया ना कोई सवाल किया ना कोई बात कही एई देखो इचे कितना मन लगा कर पड़ रही है और एक तुम लोग हो गदे की तरह बस खाते ही रहते हो एविश्नू खड़े हो जा सरोजनी देवी की मा का नाम क्या है एक नमबर का गदा कुछ नहीं आता है मुझ अटका कर खड़ा हो जाता है बस सुभाश तु भी खड़ा हो जा तू भी इसके साथ रह रहकर एक दम ठीट हो गया है अब बेटा वेदा तुम बताओ उनकी मा का नाम है बारदा सुंदरी देवी गर्ड जड़ा इन सब के कान के नीचे लगाओ तो एक बात आप सब लोग ध्यान दें कि जब मैं थर्ट क्लास में था तब वो फर्स क्लास में थी अभी मैं फिफ्ट क्लास में हूँ और वो भी फिफ्ट क्लास में ही है अब तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि उसे मेरे उपर कितना विश्वास है मज़ा आ गया मज़ा आ गया ऐसा कहने से अच्छा लगा हाँ तो भी उंगली डाल के देख बहुत मज़ा आया अमा चाचा जी और इस तरह में उसके थपड का बदला लेता था और फिर पापा का मुझे मारना मुझे इन सब की आदत दो देखना मने मज़ा आँ बागली दोड़े Mississippi पुझाओ बाल लगार नधने तो आंधे प्राइश सानिंगे ? के नहीं के प्राइश च ये जाँ ह symptom? अ हम्रे बाल भापस के ? आ नहीं के जाँ हम को शुरा गालो ऑण बालो थो लोगे वालो करे ये है तुम्हें लोगवसें खिसे बेरी बोधने सोड़ीदी है आइसे सक्कुलकार वणाखे दिगेगे PAUL-धेदी डर्डे जोंगे क्या मुवुन्त आखे तुम्हां है इज्चुपरा, है भॉट कि हम दुटैगे जटैगे तेरी है बॉट्सभा जब होगा रे तुम लोग मिठी में मिल गाओ मेरे दारु की पॉडल तोड़ी है अज गोर्मेंट हुली डे अब मुझे धारु की पॉटल कहाँ जे मिलेगी पता नहीं लेगा हाँ जल्दी कर जल्दी चल्द अधर जल्ट लोगों यहाँ पर मैं आप जल्दी जा आप लुए विश्णु माफ किजीगा शेकर जी अचяжनी की क्या जरूरत है कि अगर तेरी बेटी होती और उसकी शादी में ऐसा होता तो पता चलता पर तुझे वहyasं नहीं मिला मेरी बेटी की मुलाकाटी से हुई उसकी वज़़े से दोनों की दोस्ती होई और अज मेरी बेटी घर छोड़कर बहाग गई एक लड़की जब अपने बाप का घर छोड़ कर जाती है तब वो अपने साथ अपने घर की इज़ट ले कर जाती है लेकिन इस तरह कोई लड़की शादी के मंड़ब से उठकर भागती है तो अपने खांदान के इज़ट मिट्टी में मिला देती है आज के बाद से हमारी दोस्तियों मेरी बेटी दोरे खत्म हो गए अगर तुम लोग मेरे हाथ लग जाते ना तो जिन्दा नहीं बच्चते अब हाथ लगते तब ना तुम लोग तो ढूंड ही नहीं पाए अभी भी मौका है तुमारे पास सामनी खड़े हैं हम लोग यह गलती मेरे बेटी ची हुई और मेरा दोस्त भी मुझसे दोस्ती तोड़ कर चला गया अगर आप लोगों को भी ऐसा ही लगता है तो माफी मांगता हूँ तेरे पीटा-जी भी ग्रेट है गलती तुने की लेकिन उन्होंने अपने सर पर ले ली और पूरे गावाँ के सब्सक्राइब और पहली बार गलती की है मुझे पैदा करके वैसे गलती कर चुके हैं और मैंने जो किया वो कोई गलती नहीं है इसलिए माफी तो उन्हीं मां पढ़ेगा ना इसके लिए मुझे कोई गिल्टी नहीं है लेकिन यार ऐसे लड़की को भगाना गलत नहीं है क्या इसमें क्या गलत है वह लड़की उससे प्यार करती है लड़का महीने का 50,000 कमाता है और जिन्दगी जीने के लिए प्यार और पैसा दोनों है उनके पास यही मेरी शादी कभी नहीं करवाता मतलब तुम्हेरा दोस्त है रे लेकिन प्यार करने की तरही आउकाद सुपर है तेरे सामने तेरा दोस्तों तेरा बाप हो या कोई भी हो पर तुझे जो अच्छा लगता है वहीं बोलता है यह हमारा गैस्ट हाउस है पापा जब भी मुझे घर से निकालते हैं मैं यहीं पर आकर रहता हूं और मेरे पापा के दोस्त भी यहीं आ जाते हैं एक दिन मैं भी दो पैसे कमा कर उनके साथ दो पैग मारूं यहीं मेरी इच्छा है चेर्स अच्छा बता किस से जगड़ा करके आया तू जगड़ा करूं उसके बाद ही यहां आ सकता हूं क्या और नहीं तो क्यों आएगा यहां और एक वो है जिसे हमने जनम दिया है कभी भी नहीं आती है वो यहां जरा सा भी अटाश्मेंट नहीं है हमसे और अगर कभी आ भी गई तो यही रट लगाये रखती है मुझे जाना है जाना है मुझे जाना है बस इतना लाट करते हैं तेरे बापा उसे एक बार वहां देखिए सब समझा जाएगा कहां कि आंटी जी कॉफी हां ला रही हूं पेका ला रही हूं मा कॉफी वहां है जाके खुद ले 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 बेटा तुम्हें उपमा पसंद है ना इसलिए बनाया है थांक यू और मेरे लिए क्या बनाई हो जो बनाया है वो खा ले यह ले बहुत अच्छा बनाया आंटी बेटा जड़ा दिखाओ तुम्हारे अंकल आपस के लिए निकल रहे हैं तो वह तुम्हें कॉलेज में छोड़ देंगे ठीक है तुम आराम से खाओ बेटा खाने के बाद निकलेंगे मैं वेट करता हूं तब तर आराम से खालो हम यह था फ में क्यों आएगी यह देख जरूर तेरी मम्मी का फोन होगा पुछेगी कि मेरे बेटे को खाना खिलाया यह नहीं मैं जाकर अभी बात करते हैं अब जल्दी से बता दे सच सच बताना क्या सच में जगणा करके आया तू अरे तेरी उमर में सब ऐसा ही करते हैं तू बता त अच्छा यहां पर बोल दिया सो बोल दिया लेकिन अगर यह बात पापा के कांट तक पहुंची न कि ऐसा आपने बोला और मैंने सुना है तो हम दोनों को जिन्दागार देंगे इतना प्यार करते हैं पापा उससे मेरी तो उतर गई मुझे दो पेगार मारने पड़ेंगे तुभी मार मुझे तो चड़ी नहीं दारू बहुत पीली है बाकर खाना खाली जीए आ रहे हैं हम लोग यह हमारा ग्रेट कॉलेज दिखने में ठीक है लेकिन इसका चरित्र बड़ा महान है जिस तरह कॉलेज के बाहर पानी पूरी का ठिला लगाना असान है उसी तरह पी मांगी तरह तो अंकल है मेरे तो पापा है तु क्यों इतना गुस्सा कर रही है एक लड़की के बाप के साथ तुने जो कुछ भी किया घलत था उसके पापा को कितना दुख हुआ होगा कोई अंदाजा है तुझे तेरी तकलीफ क्या है मेरे पापा को तकलीफ हुई यह या उसके पापा को तकलीफ हुई दोनों को लड़की चली गई इसलिए उसके पापा को और तू अपने पापा की बात नहीं मानता है इसलिए तेरे पापा को छोड़ ना तू मेरे पापा की फिकर क्यों करती है और रही बात उसके पापा की तो सब बाप ऐसा ही होते हैं पारवती जी ने शीव जी से प्यार किया था उनके पिता जी भी नहीं माने थे अगर उस दिन पारवती जी अपने पिता की बात मानकर रुख जाती तो आज हमें इतने सुन्दर जोडी की दर्शन होते तुझ से बात करना मतलब अपना सिर्फ होना है तुने पूछा इसले बताया अगर ऐसी सिच्वेशन तेरे साथ आई ना तो तु भी खुझी से भाग जाना पुरी बात सुन्दे जा जो हमारे दिल के करीब होता है न वो साथ रहे तभी हम कुछ रहते हैं मैंने तो उनके हेल्प किया है भाई पुरानों में तेरा इतना इंट्रेस्ट है बहुत से जवाब दिया या इंट्रेस्ट नहीं है कल रात मुझे नीन नहीं आ रही थी तो महादेव का सीरियल देख लिया उसमें ग्राफिक्स बहुत अच्छे थे पूरा का पूरा एपिशोड इसको चिपका दिया इसको और मेरे पापा को ऐसे ही समझाना पड़ता है भाई एक काम कर यह डबिंग सीरियल देखना बंद कर दे भाल तो बात मत कर चल क्लास चलते हैं चल बहुत आगया होगा वो पूर्णिंग स्टुदेंट्स आज आप लगों को इसलिए आया होँ कि आप लोगों को यह बता सकूँ में आप मीं सेर क्या बात है अज तुम लोग इस कलास में कैसे अपनी कलास भूल गया हो क्या कहई भी भूछ याते हो मूठा के सर यह कंबाइंड क्लास है क्या है ठीक आओ आओ थोड़ा पढ़ाई लिकाई को भी ध्यान दिया करो हुम्, स्टुडेंट्स तुम्हें से होम साइंस के इस्टुडेंट्स कितने हैं? ओके-ओके अगले चार महीनों में तुम्हारा कॉर्स कम्प्लीट हो जाएगा और दो महीनों के बाद तुम्हें एक रिमोट एरिया अगर एटेंडेंस कम हुए ना तो तुम्हारे माब आपसे कॉंफरेंस कॉल कर वाऊंगा वेवकूब कहीं कहीं यह हम लोगों से कुछ जाधा ही एक्सपेक्ट कर रहा है इसे इसकी आउकाद दिखानी होगी अभी ऐसा नाटा करूँगा कि हम सब उसके सामने बाहर चले जाएंगे अच्छा करके दिखा दे मैं भी बहुत बोर हो रहा हूं अभी टेलेंट दिखाने को बुला तो मुझ क्यों बना रहा है जब भी कोई फाल्ट हो काम करने जाता हूं यहीं करता हूं डिस्टेम मत कर है अचानक क्या हो गया अरे और अरे और यह युद्व स्पेटल हूं धाने अरे अचानक से घर पड़ा पता नहीं क्या हूं यहां से पहले है अहां सर ऑटो में डाल के लिए जाते हैं पैसे मैं देता हुना बस इतना द्यान रखना इसे कुछ होना नहीं चाहिए तो मेरा नाम बंद रख चलो चलो जल्दी करो अब देखने के लिए अब देखने क्या कराया हो हलो गाड़ी पर आप लग डॉक्तर हो या कसाई हो लाते चीर फाड़ करने लगे कितने कमर्शियल हो गया है आप लोग यह तो बेरा ओप्रेशन कर रहा है अब यह तो बहुत आपका दसेजार का बिल बना है अच्छा अब अब बेटा मैं इनको छोड़कर आता हूं मा अरे बेटा कहां चला गया था अच्छा ये ले केक खाले अच्छ तो कम से कम जल्दी आ जाता केक लाने के लिए तेरे पापा को जाना पड़ा च्छिब आने बोला तो मुझे लगा तेरा मुझे पर प्यार आया होगा केक के लिए बुला रहे थी अच्छा एक बात की तरह और इसे महरानी की तरह रखा जा रहा है बच्पन से बहुत जेल चुका हूं लेकिन आप और नहीं मुझसे यह बिल्कुल नहीं सहन होगा मुझे मेरा हिस्सा चाहिए दादा जी की जमीन में मेरा हिस्सा कर दो मैं अब एक मिनट भी नहीं रहूंगा अब तो एक पल भ हमिशा कहता है कि मुझे महरानी की तरह रखते हैं और इसे नाकरों की तरह ट्रीट करते हैं हर रोज मैं यह सब नहीं सह सकती आंगल मैं यासे चली जाती हूं तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं है वो जाएगा अब तक उसकी मां का मुझ देखकर उसे माफ करता रहा अगर उसे मरदान की दिखानी है तो तुछ पर नहीं बलकि पढ़ाई पर दिखाए अब आने वाले टेस्ट में अगर एक विमार्ग तुमसे किसी सब्जक्ट में ज़्यादा लाकर दिखाए तो वो यहां महराजा की तरह रह सकता है नहीं तो उसकी माँ जो कॉफी लागर देती है और तुम्हें कॉलेज तक ड्रॉप करना वगर सब काम इसे करना पड़ेगा आइंदा ऐसे बाते करेगा तो दादा जी की जमीन क्या इस घर में भी कदम नहीं रखने दूगा साथ-षाथ परशिर आप से कोई चैलेंज करता है उसके शादी करके जाने तक सारे काम तुझे ही करने पड़ेगे तेरे पापा को तेरे उपर कितना विश्वास है बहुत अच्छा ओफर दिया है तुझे वह एक्जाम में पेज के बाद पेज लिखती रहती है और तुझे तरह पढ़ाई से कोई संबन तो है नहीं जिस तरह किसी अनपढ़ का भगवद घीता पढ़ना वेकार है उसी तरह तेरा उसे चैलेंज करना भी वेकार है अरे तुने उसे चैलेंज किया ही क्यों अरे कुछ सोचते हैं ना शांतर कोई रास्ता निकलेगा अरे अभी सोचने का टाइम नहीं है दो दिन के बाद एक्जाम है एक काम करते हैं क्रिकेटर्स गेम प्लान करते हैं तो ऐसे ही बात करते हैं तो यही है हमारा प्लान मगर वो क्वेश्चन पेपर क्यों चुराएगा क्योंकि वह हमारे स्टाफ रूब में ही रहता है उसे हमारे दूसरे लेक्चरर ने तायार किया है सारे कृष्चन समें पता चल जाएं तो हम दो उसके आंसस लिख पाएं अब चिंता की कोई बात नहीं एक सब्जेक्ट क्या सारे सब्जेक्स में अग्स मार्क्स अच्छे जाएंगे इसकी प्रावलम दूर हो जाएगी यह चैलेंज चीज जाएगा कुछ भी करके मुझे इसमें से निकाला इसलिए तो हम सब जुके थे अब सब लोग सीधे हो सकते हो इस काम के लिए ओल दा बैस्ट हैंक्स या लेट्स मौव यह क्या यार क्वेशन पेपर चोली करना इतना आसान होगा यह कभी नहीं सोचा था यह तो क्वेशन पेपर लिखने से भी आसान है थैंक्स भाई चलो पार्टी करते हैं पार्टी की क्या बात करता है अभी हम चाय भी नहीं पिएंगे कल तेरे जंग जीतने के बाद एक बड सुनो तुने हमारे विश्णु को चेलेंज किया है ना अब तो तु गई काम से अब जाकर पता चलेगा कि कौन किसको मात देता है उधर देखो उसे देख रही हो ना तुझे हराने के लिए दिन रात कड़ी मेहनत करके सैनिकों की तरह पढ़ाई कर रहा है वो पंदरा सालों से वो जो गुलामी की जिली की जीर है उससे आसा दे दिलाने के लिए आज हम सब एक हो गए हैं कल से युद्ध प्रारंब होगा आफ्टर दिस एक्जाम विष्ण इस कॉलेज का हीरो होगा तुपारे चलिंज का मूंत और जवाब देगा गेट एड़ी तु फेसेम यू एंड यू अड ब्लाडी अंकर क्यों मैने जनगर्मन गाया क्या जो इतनी सालेंट कड़ी हो डारो हालो क्या हुआ इतनी रात को कॉल किया तुने क्या करूं मैं ठीक है ठीक है कर दूंगी क्या है क्या हुआ इतनी तुने क्या हुआ इतनी तुने क्या है क्या है क्या है सर्व क्येश्टिन पेपर बाद में पहले अंसर शीट होगे वो क्या है कि मेन से पड़ाया ना इसलिए डरा हुआ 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 थोड़ा नेक्स्ट क्रेशन तो वही है ना ठीक है सहर यह लीजे जारे चला दोस्ता है जारे सावरे आंसर नहीं लिखेगा तो मर जाएगा क्या या या इसका एक्जाम नहीं है चश्मेश देखना मार्क्स देखकर प्रिंस्पल सब्मे में चला जाएगा और तू इस कॉलेज का हीरो बन जाएगा थैंक्स मेरे दोस्त तूने मेरे लिए कितना रिस्क लिया है कोई सुन लेगा आज रात को मिलेंगे तब डिटेल में बात करेंगे चीर्स चीर्स पुछना था प्रिंस्पल साब से जाकर पूछो ठीक है हमने रिखाता तो हम क्यों डरेंगे प्रिंस्परीम कोर्ट तक जाएंगे चलो जब यह सब क्या है सर्ट लिखने के बाद भी जिरो मक्स क्यों मिलें वह बच्चों कैसे पढ़के पहुचे तुम लोग डिग अरे तुम लोगोंने तो खुद ही माल लिया कि तुम लोग चोरो अरे तुम लोगोंने कोश्चन पेपर चोरी की तुम ने कोश्चन पेपर ही चेंज कर दिया और तुम लोगोंने वही एंसर लिखे कम से कम चेक तो करना चाहिए था कितने नासमझ और बेवकूफ हो गढ़े कहीं के यह सब होने के बाद भी तुम लोगों को क्यों छोड़ रहा हो पता है अगर बाहा जाओगे ना तो तुम लोग सोसाइटी को खराब करोगे आई बात समझ में निकलो गढ़े कहीं के पता नहीं क्यों ऐसा लगता है यह प्लान तुने ही बनाया होगे कॉल करके अपने पेरेंट्स को बुला तो प्लीज ऐसा मत कीजिएगा उनको पता चल गया तो वह मुझे चांस से मार देंगा सब्लीज निकल यहां से एक बात समझ में नहीं आए इनको पता कैसे चला यही प क्या रहे तू तो कह रहा था कि तेरा दोस्त कॉलेज का हीरो बन जाएगा यह अचानक बोल्डी क्यों बंद हो गई तुम लोगों की अरे यह लोग तो बैचारे हैं प्रेश्चन पेपर चुराया था यह प्रिंसिपल को पता चल गया होगा पता तो चलेगा ही ना इसने कुछ बेवकूपी नहीं होगी वैसे तुम्हाना प्लान काफी अच्छा था लेकिन हमारा उससे भी अच्छा था है हेलो हेलो सुभा कौन बात कर रहा है मैं रूपा बोल रही है यह क्या तुमने इस समय फोन क्यों क्या है वो क्या है आज कॉलेज में तुम्हारा हीरोइजम देखकर हीरोइजम लेकिन मैंने आज कॉलेज में किसी को मारा तो नहीं अरे वो जिस तरह तुमने मेरी साहली को ब उसकी फ्रेंड है ना उसे वर्निंग देने पर तू क्यों खुश हो रही है तू भी उसे पसंद नहीं करती है क्या है पटा है वो ना मेरे साथ हमेशा रहती है न इसलिए मैं तुम से ठीक से बात भी नहीं कर पा थी । यहां मैंने भी यह बात कई बार नोटीस की है तो मुझे चुपके चुपके देखें आज मैं वहां आ जाओ क्या तुम बहुत रोमैंटिक हो ना सच्पे क्या अच्छा एक बात बताओ यह अचानक तुमने उसे वार्निंग क्यों दे दी हां बचपन सिब मुझे और विश्णू को बहुत टॉर्चर किया है उसने कल हमारा सारा इसाब चुकता हो जाएगा वो कैसे वेदा तो विश्णू से ज्यादा पढ़ाई करती है ना हरे पढ़ने दे हमने क्वेश्ण पेपर ही चुरा लिया है अचे सुनो आज के चलिए आज ना वो को पानी भी आला है क्या हुआ तुझे क्या लगता है अ में तज चे प्यार करती हूँ शखल देखे अपनी चल उसने मुझे बेवकूफ बनाया है अब तो उसे हर हाल में जेल नहीं पड़ेगा हमें कुछ भी करके उसे सबक सिखाना चाहिए मुझे बस एक मौका दे देख उसे कैसे डर का एहसास कराता हूं तो इस बार सेरिसली करना चाहता है ना अरे तेरी कसम यार मेरीकस मतखा तो फिर अभी मेरे लिजने के बज़ाए थोड़ा सा जहर लाखे दे दे मुझे तेरे राक्षास बाप से कम करवा होगा अरे जब पापा घर नोगी जाता ही नहीं हेः जड़ा एक नट रूख ये कार तो प्रिंसपल साहे की लग रही है। कि फाइबंद्र प्रिंसपल की लग नहीं रही है। प्रिंसपल पेसा रहता है। कई रहें को पार्क कर रखी है। कुछ तो गरबर है यह पता लगाऊंगा तुम लोग ज़रा यही रुको तो यह सेटिंग चल रही है यहां पर क्षिया पर थे पहले हैं ना फूर्वान चाल रहा है तुरी तो आप अधान चाल आप टेरी तो हमारे देखने से क्या होगा वाइल शूर्टकर फ्रेशी दिखाएंगे तो मंचा माल में लेगा तो बढ़ी है अधान चलती अरे यार काम बनने ही वाला था कि उसने लाइट बंद कर दी अब क्या करेंगे यार कुछ ना कुछ तो सोचना पड़ेगा क्या करें क्या क्या करें कुछ भी समझ भी नहीं आ रहा यार आईडिया थोड़ी तो रेस्पेक्ट देनी चाहिए सीनियर्स को देखकर चल है क्या और एक तो अपने आपको बहुत शानी समाजती है क्या है सब कुछ है तेरे पास पड़ाई खुक्सूरती टैलेंट सब कुछ है तेरे पास बेड़े की बत्ती बुजी हुई है आज वही बत्ती जलाने आया हुआ हुआ है हम स्कूल जाते थे तो घर से भूर भूर करने डराता रहता था तेरा वो हिट्लर बाप आज उसको और इसको दोनों को सिखा दूगा कि रिसनक क्या होती है मत रख मुझे मैं दोनों को चुप हो जाना यार मम्मी को पता चलेगा तो उन्हें बहुत दुख होगा चुप हो तो क्या है यार इतनी सीधी साधी है वो अगर उनसे दूद्ध भांगो तो वो सचारी खीर बटा के खिलाती हैं लोगों को तेरे बाप ने तेरी बाप और काम वाली और तुझे नौकर बनाकर वक्का हो आए ठोलो मैं जोनों को छुड़ो नहीं मैं रूपना नहीं मुझे देखना कैसारास अफर्मान उप स्फद को ऐस शुबाब यहां लित व कर रात को यहां अंद मैं गलता हूं क्यों बेटा बिना खाए पिए जा रहा है मैं डोसा बना देती हूं तू खा के जा ठीक है आज़ा खा के जाना पड़ेगा गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग बेटा एक्जाम में क्या हुआ एक्जाम बहुत अची थी आंकल गुद आज पाध्या मेंट के सामने लोगों ने धना दिया हुआ है जिसकी बजा से ट्राफिक जाप हो गया है और लोगों को आने जाने में बहुत तकलीफ हो रही है पॉद मुझे तरह भाप भाप को बता चलेगा तो मुझे माट आलेंगे यह हमारे समय पर देखता रहता है बस तेरा बाप हर समय आगा था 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 है था पॉद माट आगा आगा था था यह है कि अधर हो पाजलना कंशा मट चैना गात चलेगा तो पुल लिए प्लीज शंथ हो जाब तेरी सांथ हो जाब श्रत आगा श्बाश कि यह श्रति किरना बश्पा घलाए कि रहा था यह जान जो तेरी माट बमकर आगे भाण। कि अंकल ऐसी बात नहीं है दर असल हुआ यह था कि अप ऐसी बात नहीं है आइंदा घर के आत पास दिखाना तो हाथ पैर तोड़ दूगा बार-बार क्यों आउंगा आपका घर कोई और तुछे लो तुम्हें क्या करना है रोस तुझा इhtर बटकते상 किसके घर आये तो कि अंकल के आए वापस अपने घर जाओ तुम जाआ अपना काम करो करतें कि गहर पर आहे लेकर पो लेकर उटिपकी जातें कि घर पर इस खिलो पिजे नहीं को पीटरा इसको अपनी बीवी को मार रहा हूं तू को ने पुछने बाला नहीं तो बीवी ये शब बोलने कभी हख नहीं है तुझे दो दो बच्चे होने के बावजूद भी अपनी बीवी को मार रहा है इंसान तो क्या तू तो जानवर के लाने के लाइक भी नहीं है तेरे बच्चे तुझे देख कर डर रहे हैं कितने सहमेवे हैं तुझे कुछ ख्याल भी है उनका एक बात याद रखना पीएगा तो घर उ कॉलेज नहीं आया उसने ट्रैफिक हवलदर को 10 रुपे की रिश्वत दी थी वो उसे पकड़ कर कोट मिले गया अरे सुभाश उसकी सेवा करकर थक गया हूं यार अरे बाप्रे इस फ्रस्टेशन से रिलीफ चाहता हूं मैं कल अपने हीरो की फिल्म रिलीज हो रही है कैसे करके ठिकट ले आना यार भाई तेरे साथ पिक्चर देखेंगे तो हमारी रक्षा कॉन करेगा तो एक काम कर अकेला जाकर देख ले हमें यहीं रहने दे प्लीज इस मामले में तेरा और मेरा कोई साथ नहीं चल जा अरे प्लीज यार चलो ना तुम लोग के बिना कभी पिक्चर देखा हो क्या मैं तुझे जाना है तो जा चल निकल हम नहीं जाएंगे अरे तुम लोग तो चलो यार में जाएंगे मेरी बात ध्यान से सुन ले कल मैं मौर्निंग शो देखने जा रहा हूं जाना कप्ड़े फार देते हैं यार किसी और थीटर में चलेंगे तुम लोगों को प्रिंस्पल साभ बुला रहा है चलो वेट करने के लिए बुलो खाली तुम बैठा है वहां चल जा अब ऐसे क्या घूर रहा है हमें बताने आया या घूर ने आया चल जाना अच्छा बाद में बताता हूं एक बोलता है चल दूसरा आ जाता है बुलाने है सिग्रेट देख हां ले ना भाई लगता है बहुत चैर भी चड़ गई है क्यो रहे कुछ बोलता है क्या करो सर इस चपल की वज़े से जब से पहनी है मेरे पाउं ही नहीं रूक रहा है कि इतना कमफर्ट है यह सर चाहिए तो आप भी ले सकते हैं सर आपकी ही साइस की यह यह तो मेरी चपल है स्वर्णा कॉल नहीं पताया ना वहीं से रात को दस मजे खरीदें अच्छा डिसकाउंट मिला है तूजा घर पर जाओं किया सर अरे जाना अहां ठीक है सर शॉप के बारे में तो अच्छे से पता चल गया होगा आपको आप चाहते हैं कि डिसकाउंट के बारे में किसी को पता ना चले तो थोड़ा सालेंट रहना पड़ेगा नहीं तो एक काम करता हूं अपैरें इसको ल अपहस गया मैं सर तेस्ट अच्छा आपका उपहर सूपर वैयाः वैयाः ये बग्वार चिह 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 चुछ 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 चुछज़ या कि मुझे यहां के लेकर आयों प्लिज यार एक बर मेरी हेलप कर दे मैं वहां जाऊंगा तो मुझे टिकट नहीं मिलेगी यह प्लिज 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 तू जो बोलेगी में वो करूंगा प्लीज, प्लीज, ठीक है, लावे, थैंक यू, ये हीरो मेरा भी फेवरिट है, ए, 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 फर्स शो नहीं देखूंगा, तो मेरा दिमाग खराब हो जाएगा, ए, प्लीज, रे, हरे, क्या दड़की है, इस दिमाग खराब करके रखती है, मेरा, क्यां वेउ़ते कि वे फकत गल mo एज़की है, वेशव़की वेश़की है, वेस्वादे कि झाओते कि वेश़की है! तो पवन कल्यान का इतना बड़ा फैन है मैं तेरे पास वरिती पर तूने मेरी तरफ बिल्कुल ध्यान ही दिया वैसे पिक्चर की कोई खास नहीं थी पिक्चर अच्छी हो या ना हो यह नहीं पता फर्स शोर थेटर में देखा दिल को कुशी मिली और इंजॉय किया फिल्मो तो फिर तुम्हारे बिटाजी असल जिंदगी में वो मेरे हीरो है कभी साही तो नहीं होने दिया यह दो घंटे के फिल्म थी बताना पड़ता है यह जिंदगी सौ साल की है पता लगाना पड़ता है और मैं कितनी पसंद हूं आज ही तुझे घर से निकाल दूं इतनी पसं और इस यह बख्र soup मैंने कुछ पूछाए उसे जवाब भी नहीं दिया इसको पूछिये अब यह काम करूँ किया दिन बर उसकी सेवा करता रहता अब उसके दिल में क्या है वो भी मैं ही पता लगाउं अंकल कैसे हो अरे बाबी क्या हो गया है इने मुझे कुछ नहीं पता उसी से पूछो आपसे तो पूझ करी गलती गड़ी अरे विश्णु बेटा क्या बात है कई दिनों बाद आयो आज पीने का कोई प्रोग्राम बनाएं क्या बनाओ ना बाबा बहुत दिन हो गया चलो ना करता है पढ़ाई में ध्यानी नहीं लगता उसका कहता है खेती ही करेगा यह लोग ऐसा ही बोलते हैं उन्हें समझाना चाहिए समझे नमस्ते जी इस बार तुमने फॉर्म का एडवांस पैसा नहीं भेजा अरे आपके बेटे ने आपको कुछ नहीं बोला कुछ नहीं बोल क्या बात है भाई साहम आपने ऐसे अचानक बुला लिया हम लोगों को हरे कुछ नहीं दो महिने में बिटी की डिग्री कंप्लीट हो जाएगी तो इसके रिष्टे की बात करने के लिए तुम लोगों ने कोई रिष्टा देख रखा है क्या अगर देखा है तो मुझे बता दीजे मतलब इससे अच्छा रिष्टा और कोई हो सकता है क्या आनन मुझे तो नहीं लगता कि इसमें कोई कमी है अरे ज्यादा ने एक आद ही बता दो शेखर साब का बेटा है क्याला कर मेरा नाम बदनाम कर रहा है लड़कियां भगा कर दोस्तों से शादी करवाने की आदत तो है लिए इसकी अब अगर कोई ऐसी बदकिस्मत लड़की मिल जाए जो इसके साथ भाग कर शादी करेगी तब ही इसकी शादी होगी देख लो तुम्हारे माबाप किस से तुम्हारे शादी की बात कर रहे हैं देखो बेहन जब इतनी छोटी ची थी तब इसे गोद में उठा कर लाया था इसे उठाने के साथ साथ इसके जिम्यदारी भी उठा रहा हूँ इसकी शादी तुम मैं ही करूँगा तुम लोग बस शादी में आकर कन्यादान कर देना और आशिरवाद देना बस हुआ अगर तुम मैं इसकी शादी तुझसे करवाऊंगी सर बोल की तुझे है मेरी बैटी है ना अगर ना कहेंगी तब भी इसकी शादी तुझसे करवा दूँगी में रहने दो आंटी पापा ने जो कहा वो ठीक है ये कहा मुझे पसंद है ये कब घर छोड़कर जाएगी यहीं इंतजार कर रहा हूँ मैं अब तक इसे छेला वही बहुत है अब इससे शादी करके जिंदगी पर इसकी गुलामी करो यहीं चाहती हो आप अगर ऐसा तो ठीक है सिंदगी भर मैं तुझसे बात नहीं करूँगी हां हां लेकिन फिर भी मैं आपके घर पर आ तो सकता हूं अगर इससे शादी कर ली तो मैं अपने घर पर भी नहीं रह पाऊंगा अजी सुनिए क्या कह रहा है क्या कह रहा है मेरा विश्टू मेरा विश्टू मेरा दामात कहरेकर सिर्पर बैठा लिया था अब देखो बीच रासे में हमारी बेज़ती कर रहा है अब क्या बागी रहे गया है बस आ गई है चलिए उठिये पहुंच कर पहुंच करती हूं देख बेटा अपनी आंटी को खुश करने के लिए तू कोई फैसला मत करना हो जिससे तुझे खुशी मिले वहीं करना हो यह राख नहीं मेरे पास नहीं रख लेना हो बाई पापा बाई बेटा जाद घ्याम् से टूबके ले ळाद बाई बाई डieso करना हो जाद बाई मСТमि たुनमू का बना ही उने करना हो जो भला इता कर सो हो चज़ाई बाई आडं़ क Woru पा हो दोज़ा हो ऑाना हो जाला हो जोडह हो दो चाला हो ऑिक बना हुई washसकला हो जो वह हुई दो करना हो कि हुआए खो ждley अजय क्यों थे रहाँ जो अरे यार मैंने तो दोई पी लेकिन तू इतनी क्यों पी रहा है लाइफ में फर्स टाइम पीने के लिए दिल कर रहा है क्या हो अरे आज मेरे पापा ने मुझे बहुत ही जलील किया है अब इसमें नई कौन सी बात है वही बोले जो मेरे बारे में सोचते हैं यह सब सुनने की मेरे यादत से हो गई है लेकिन मैं वही करूंगो जो मुझे अच्छा लगता है तुझे बात बोलूं एक बेटा दुनिया में सबसे आदा अपने बाप को समझ सकता है फिर चाहे वह अच्छा हो या बुरा हो बेटा ही उसके सबसे करीब होता है सच कहूं तो हमें अपने बाप के बार में बात ही नहीं करनी चाहिए उनकी उम्रे ढल रही है और अपनी चड़ रही है उन्हें हमारी हर बात गलत लगती है और हम उनकी बात को कुछ समझते ही नहीं बस यही प्राबलम है बात समझा नहीं लेकिन सहीं बोल रहा है तो दो बियर और बोल हाईवे पर नहीं यार वह क्या है ना माने घर पे मच्छी बनाई है तू आ रहा है क्या खाने जल्दी बता ओ तेरे घर पे अरे मेरे पापा शहर गए हुए है क्या बात है फिर तो पक्का विष्णू तेरे पापा हा मा आदत पड़ गई है मैं खुश हूं आप चिंता मत करो और जब तक वो यहां है मुझे उसे जहलना ही पड़ेगा और बार-बार उसका टॉपिक लेकर मेरे पास मताओ किसका टॉपिक बेटा पीकर आया है क्या आंटी इतने सालों में पहली बार सही पकड़ा हमेशा तुझे पहले देती हुँ ना इससे पहले परुस दिया तो क्या हो गया पगली है मा सुनाई भी नहीं देता है ठीक से बेटा ये ले ये बिना काटे वाला टुक्रा बहुत ता है माम इसके साथ तुझे जाने के लिए कहा हहा है ये ही बातकर नी थी तुम्हारा सब बेटा हुँ पापा ने कितना बला बुरा कहा लेकिन तुमने कुछ कुछ नहीं कहा मन पसंद मच्छी खिला रही हो इसलिए मनमानी करवा रही हो ची ची अब इस घर में एक पल भी ले रहा ना मुझे विश्णु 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 आंटी जी इस बार में किसी के समने गिरगराने की कोई ज़ुरत नहीं है यह मेरा पोस्टनल मैटर है मैं खुद ही समझ इसका जिकर किसी से मत कीजिएगा प्लीज ठीक है अरे सुभाश यह इतना बहरत कर चली गई यह खाना छोड़ कर चला गया मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा मैंने कुछ गलत बात कहीं क्या मेरी किसमत आपको समझाओंगा तो वेरी जिंदगी कम पढ़ जाएगी यह मच नमस्ते हम दो दिन ला रहें है ठीक है आईए इधर यह कौन है रहे यह कॉलेज की लड़किया है बाई हमारे गाओं की लड़कियों को पढ़ाने के लिए जागरू करने आईए नमस्ते आटी जी नमस्ते बेटा आपके गर में कितने लोग रहते हैं मैं मेरे पद्धी और मेरा बेटा है और वह अंदर जो है वो कां है क्या पाधा आटी क्या हुआ आप नो क्यों रही है कौन है वह लड़की क्या बताओ बेटी दो मेरी ही बेटी है जान है लेकिन लैंश की तरह जी रही है क्यों ऑंटी वो घर के एंदर ही क्यों रहती है उसका अब चटा महिना चल रहा है इसलिए वूंदर ही रहती है तो इसबात पर आप वो क्यों रही है उसका पती ni है क्या शाधी होती Tonte일 होता ना ऐसे यंदेरे में बोज काटते हुए जिंदेगी जी रही है दुनिया से बचते बचाते इसका मतलब आप नहीं जानती कि उस बची का अपभाब कौन है आधी वो कौन है ये तो हमें पता है लिकिन हम इसके लिए कुछ नहीं कर सकते बिटा और उसके खिलाफ बोलें देंगे तामे माह डालेगा उगाहवालों का पता चलेगा तो वो सब हमें इस गाहों से निकाल देंगे इसलिए अपनी जान और इजद बचाने के लिए वह ऐसे गुट-गुट के जी रही है जिसने यह सब किया है वो आराम से बाहर गुम रहा है और आप यहां बैठे आंसु बाहर रही है ऐसे लोगों को तो मूत और जवाब देना चाहिए ताकि वो और किसी के साथ असा ना करे अरे चल निकल यहांसे इंसाफ मांगो विरूत करो यह बोलकर मेरे घर की इज़त मि यहांसे बीवी के आंसू और बेटी के भवशी के बारे में ना सोचकर शराब पीकर गटर में गिरना यही इसत है तुम्हें एक नसियत देना चाहूंगी शराब तो घर को उजारती है और शराबी पूरे गाओं को एक बात याद अखना पीएगा तो घर उजड़ेगा वहीं प्यार करेगा तो घर बसेगा इस काउं की सिचुएशन तो बहुत ज़्यादा खराब है हाँ यार मुझे तो बहुत डल लग रहा है तुने देखा न वहमें कैसे गूर रहा था वो तो गाओं का दबंग है उसका कोई विरूद नहीं कर सकता पता है अरे कोई कितना भी दबंग हो स्कूल के इने शराब के दुकान कैसे खोल सकते हैं यहां से निकलना ही हम सब के लिए अच्छा होगा बाई एक पक्की खबर है उस लड़की को गाओं के बारे में सब कुछ पता चल गया है उसका कुछ करना पड़ेगा भाई सपना है सच होदा तो अच्छा होता है लोग बहुत अच्छे हैं है लड़कियों तुम्हें घर में बैटकर खाना बनाना चाहिए यहां कर हमारा सिर्दर्द क्यों बढ़ा रही हो प्यार से कह रहा हूं हमारा का च rattling जाओ यहां रहोगी ना तुम पर खत्र हो जाएगा तो tapping frogs यहां बात कर रहा कि इतना ने नियोंट शुरुण किये गर जाने की बात कर दाया उसका प्रोजेक्ट उसकी तुझे तकलीफ हो रही है वहाइँ तकलीफ सिप है वहीं हमारा इसे ठीक करता हूं चल अभी और पिटाई बागी है ते लड़कियों आखरी बार समझा रहा हूं चुप चाप चली जाओ अरे बाकर यह बहुत देंजर आदमी लगता है मैं चुना कल यहां से चली जाना तुम लोग समझ गई ना है चला चला जा तुम तुम क्या बात है आँटी यहां बताऊं बेटा तुम्हारे कहने पर मेरे पती ने गाह वालों से मदद मांगी तो सब गाहं चौड़ने के लिए कह रहे हैं हमें कैसे इंसान हो चुप उसका सामना करने की बजाए तो में नहीं काव छोड़ने के लिए के अन्याय से वन की बेटी की के साथ नहीं बलकि पुरे गाउं के साथ हुआ है अगर उसे अप लोगों ऐसे ही छोड़ दिया ना तो आज जो इसके साथ हुआ है कल आपकी वेटियों के साथ होगा वहर अकल रोश्टी में जीना है या फिर अंधेरी में मरना है या आपको डिसाइड करना है अगर आज आप लोग हिम्म्त दिखाएंगे तो खल इसकी जिंदगी बन जाएगी अब फैसला आपका है हम जान पर खेल कर भी इंसाफ लेंगे चलो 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 आज इसको छोड़ेंगे नहीं है अपिना में चुटरपाल! लाँ चाहते हैं, पहने कराएं जो पहना पहन कराएं पहना चल्थी जो पहना हमारी बात मानकर गाउवालों ने उन दोनों की शादी करवा दी मैं बहुत खुश हूँ हमारा दिल जो कहता है अगर हम वो करें तो उस बात की खुशी ही कुछ और होती है बेटा बेटा अरे वो शादी की बात तो स्वेंग पर डेड़ी को पता चली तो फिर वो गाउवालो जम कर उसकी पिटाई की और वो गाउव छोड़कर भाग गया आप लोग ना यहां सरा हुश्यारी से रहना हम विश्नुफुफ। वृच्णुफ। है इतनी रात को क्यों आई शुबध नयुना सुबध अचछा सुबध जहां कै अले उसे उठा वेडा को तेज बुखार है अच्छा इसलिए यह विश्नुफ। है विश्नु जलदीजा पिछले एक घंटे से इसका बुखार बढ़ता ही जा रहा है पास में अगर कोई हॉस्पिटल हो तो इसे ले जाओ सुनिये सुनिये महरें जी आसपास में कोई डॉक्टर लेख्या यहां तो कोई हो ही पास वाले गाव में एक ही डॉक्टर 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 साफ डॉक्टर साफ एक क्या चाहिए तुझे आधी रात को डिस्टर्व क्यों कर रहा है क्या यह किसी मंदरी का दर्वाजा है क्या जो खरकटा रहा है सर आपको तुरण मेरे साथ पास के गाव में चलना पड़ेगा उसका फीवर बढ़ते ही जा रहा है देखो अगर हार अटेक भी आ जाए ना तो उसे मेरे दर्वाजे पर आना होगा मैं किसी के दर्वाजे पर नहीं जाता आस तक कभी कदम बाहर नहीं निकाले इतना फेमस चला ना पहले ही बीपी का पेशेंट हूँ अरे कप्छो तुमके बुखार है कैसा लगारे सब कुछ चीक तो है ना तभी तो मैं सोच रहा थे थी अट्टी-कटी-मोटी ताजी को क्या हो गया है ज़र अपना हाथ दो तो एक सुबह एक शाम को देना इसे और हाँ खुद पेप्रामिंट समझ के मत खा जाना यह अलग तरह का टैबलेट है चलो अब मैं निकलता हूँ सर एक बात पुछो यह बुखार आया कैसे अरे कुछ खास नहीं बीले जाना मच्छ पानी इसलिए आ गया होगा तुम लोग तो भी नए आयो ना आदत नहीं है ना इसलिए फिर से तो नहीं आएगा ना हो सकता है फिर से आजाए मुझे क्या पता मैं कोई एंबीबीस डाक्टर तो हूँ नहीं मैं सिर्फ आरेंपी अर्मिन स्वामी हूँ अभी मुझे घर चोड़ो ठीक है कल सुड़ द आइक वह लड़की तुम्हारी लगती क्या है तो फिर सon नहीं तो फिर क्या है उन दोनों से भी ज्यादा क्या भी लगता है तुझे समाजने की कोशिश करूँगा तो अर्विन स्वामी ऐसे ही मर जाएगा कि अब भी सोने जा रहा हूं तो मुझे वज़ चोड़ दोने ठीक है बड़ा ही अजीव आजमी है कि झाल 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 विष्णूं मैं दो दिन तुम्हें नहीं दिखी तो तुम यहां गए तो इतना डर गय क्या मैं तुम्हें इतनी पसंद हो पसंद नहीं तुम जिम्मेधारी हो और इससे जादा पापा डाटेंगे यह डर है अगर ये बात पापा को पता चलेगी तो वो सोचेंगे तुम्हें बुखार मेरी वज़े से आया है वो बात नहीं है विश्णू रने दे पढ़ाय भी मुझे पसंद नहीं पापा की वज़े से पढ़ रहा हूं कुछ काम हमें करना चाहिए कुछ काम हमें जन्म दिया उनके लिए करना चाहिए जाओ तुम्हारे फ्रेंड्स रडियो हो रहे हैं तुम्हें रडियो हो जाओ हुआ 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 है रूपा रात को तुम्हाई थी तो मैंने गलत समझा था इसलिए स्वारी है मुँ बंद रख और खा अब लगता है कोई चांस नहीं मिलने वाला है वो आई नहीं अभी उसका बुखार अभी भी कब नहीं हुआ वैन में ही बैठी है वो अमू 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 सुबह से कुछ खाया नहीं ना लो यह टैबलेट खा लो बुखार कम हो जाएगा हुआ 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 है खुले में सब कुछ करने का मज़ा ही अलग होता है हलो मैं यह सरदार के डहबे पर हूँ आजा तुम लो क्या है है विश्णू कल जिस वेंकट को मारने काटने के बाद कर रहा था न वो यहां पर अकेला बैठा हुआ है तुझ जल्दी से आजा उसे सबक सिखाते हैं काट डालेंगे उसको अच्छा तुबहें कि अज उता हम विश्णू तन एक पुछेट को तो जिए तो मनजा रहे गाए मैं जुँजट को पुछाएंगे तो मन्जाएंगा पर तो अब जा जा दिया उसे मारा थो ठीक लेकिन टकले पर सिग्रेट क्यों पुछ आया उसकी कोपड़ी मस्ती इसलिए आजु बाजु खेती और बीच में एकदम फ्लाट आश्ट्रे की तरह इसलिए उजा दिया दो बेटा नाम क्या तुम्हारा बहुत किस्मत वाली हो बेटी जो तुम इनकी छत्रशाय में पली बड़ी हो तुम्हारा बहुत ध्यान रखते हैं तुम्हारी शादी के लिए इतना अच्छा रिष्टा आया है तो भी कितनी शर्टे रख रहे हैं लड़का ऐसा होना बोल रहे हैं हमारी तो सासे अटक गही है उनके यहार रिष्टा होना भी राज योग की बात है क्या कहते हो उनको भी आश्चार यह हो रहा है कि शेकर जी के यहां से रिष्टा आया है यही खासियत है इनकी यह देखो लड़की की फोटो तुम्हें पसंद है तो अगले आजकल कहां मिलते हैं अरे आजकल की लड़किया तो शादी करके आती हैं और बाप से आशिरवाद ले लेती हैं माबाप की बातों की परवा कहां करती हैं इसको शेखर जी ने पाला पोसा है उनके संस्कार का असर तो पड़ेगा ही अच्छा हम चलते हैं शेखर जी नमस्त भाई साब आपके बेटे के लिए भी रिष्टा देखूं क्या आप लोग जाए इनको क्यों बेटा मैंने तेरे रिष्टे की बात की तो तेरे पापा नाराज हो गए अरे आपको किसने गाप पूछने के लिए मेरे बारे में बात करेंगे तो ऐसे ही जबाब मिलेंगे अब समझ में आ गया चलिए निकलिए यह बाप बेटेख जैसे ही जबाब दे रहा है इंका कुछ नहीं हो सकता चलो चलो विश्नू विश्नू बस कॉलेज ना और वापस ले जाना बस इतना है कभी के तुकलती से मज अचय काफी के लिए पूछ लिया करो किसे बात कर रहे हो तुम मांड यो लेंग्वेज इसत से बात करो ए तुझे के इस्जदू है क्या बोला था तुने मुझे तुने मुझे बड़ी ब्लेजर्स बोला था ना यूजलेश फेलो अरे यह तंडी है क्या है यह यूज चीफ फेलो तु जानता इसकी कॉस्ट के से लिटर है 70 रुपीस और इसके उपर कितने का प्राइस है 500 अब मुझे बता कॉन एची फेलो कॉन एची फेलो तु या मैं बोल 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 अरे बोला कॉन एची फेलो अरे बात कर रहे है जाने दीजे सर प्लीज अरे यह काय का लवर है बैचारी रड़की कबसे इंतजार करके वाइटी थी कि लवर आएगा और कुछ प्यार की बादे करेगा लेकिन यह आके सर्दी लग रही है चदर चाहिए यह चाहिए वो चाहिए क्या यह कोई पुलीस टेशन है इसे लिगर चाहिए फ्लीज और उबर से हमारे गाउं को डर्टी विलेज भी प्यार की असली आपके बोलने पर उसे चोड़ रहा हूं मेरी इक्छा है कि आप लोगों के साथ एक सेल्फी लोओ मैडम प्लीज मैम प्लीज सार मैं वेस्ट लवर्ज के वाड़ आप दोनों को देता हूं अरे सर आप अवार्ड में भी बोतली देंगे अजा सुब्बार राम वेड़ी नाम का आप में अवार्ड वेगा था सब लोग लेते वा मैं दूंगा तो क्रोणी लेगा अब बैटर सर एक सेकेंड शर आप द और आठाड यो अर्ण हमें इस ने एसा कि बोला क्या वला हूं वहोपिया हूँ था और मैंने उससे बात कि इसलिए उस से ऐसा लगा होगा विश्ञू वह जो इस तरह से कह रहा था उसकी बातें सुनकश्यू ञátकू पीया हूँ अज्सरों पीज सेक邊 कर रही है पापा, क्या है रे, मुझे दो मिनट लड़की से बात करना है, बाग लो जैसी बाते मत कर, जब तक रिष्टा न हो जाए कुछ मत बोलना, चेकर जी के यहां से रिष्टा आया है, बक्वास मत करना, हाँ, मेरा फेस्बूक क्यों नहीं खुल रहा है, सिगनल नहीं मिल रहा हो पापा जब आपके यहां से रिष्टा आया है, यही बड़ी बात है, और ऐसे में, कोई लड़की से बात करने को कहगा, तो आपके संस्कार पर सवाल ने उठेगा, इसलिए मैंने बात करने को मना किया, आज कल के लड़की ऐसे हैं, रे, सेखर ची की लड़की है, बात करने लगी पूजा करने लगी घर पर अब तो खाना भी बनाती है एक बात पूछो तुझसे पूछो अच्छा यह बच्पन से ही तेरे साथ बड़ी हुई तुम दोनों साथ में खेलते थे वो तो है साथ में मिलकर पढ़ाई भी करते थे अब यह शादी करके चली जाएगी तो त मुझे तकलीफ नहीं होगी मां तकलीफ तो हो रही है पर क्या कर सकता हूं बच्पन में जब मैं गिर जाता था तो आप लोग दवा लगाते थे लेकिन अभी आप लोगी चोट पहुंचा कर दवा लगाने की बात कर रहे हूं तो क्या चाहता है बिटा मां एक बात बताओं एक बात समझा देना क्या समझाना है बापस ना है शादी के बाद भी हम लोग को उसे जहलना पड़े तो यह तो बहुत ही तकलीफ की बात है तू भी ना बाप रे भगवान भी तुझे नहीं सुधार सकते गधा कहीं का बस खाता ही रहता है आज के बाद से हमारी दोस्तिया और मेरी बेती दोला खत्म हो गए एए उस दिन जिस तरह तू मुझ पर गुस्ता होकर चला गया था उसके बाद तुझसे माफी मागने की हिम्मत नहीं हो रही है और तुझसे बात करता भी कैसे अभी तक दुख हो रहा है मुझे उस बात का मेरे बेटे ने यू किया उसके लिए माफ कर देना यार उस दिन मेरी बेटी घर छोड़कर चली गई थी इसलिए मैंने ऐसा कहा था आज मेरी बेटी बहुत खोश है इसलिए मैं तुम्हारे पास आकर बैठाओं बदलते वक्त के साथ इंसान भी बदल जाता है उस दिन मुझे इतना गुस्सा आया था कि तेरे बेटे को माल डालू लेकिन अब तेरे बेटे से मिलूँगा तो उससे मा भी मांग लूँगा क्योंकि उसे उस दिन भी पता था और आज भी पता है कि उसने सही किया है एक बाप होने के नाते मैंने सिर्फ अपनी बेटी की शादी के बारे में सोचा लेकिन उसके भविश्य के बारे मैं नहीं सोचा, मैं अपनी बेटी के लिए शायद इससे अच्छा रिष्टा नहीं ढून पाता एक बात तो सच है कि दो परिवार के मिलने से संबंध बनते हैं, लेकिन दो लोग मिलते हैं तो जिंदिगी बनती है हम लोग सिर्फ संबंध के बारे में बात करते हैं, पर जिंदिगी के बारे में भोल जाते हैं एक बात बता, तेरा पती अभी भी पीता है क्या, तेरे साथ मार पीट करता है क्या अरे पीकर मार पीट क्या, उसने तो पीनाई छोड़ दिया अरे वा, उसने पीना छोड़ दिया है कहीं कोई जादू तो नहीं किया तोने उस पर अरे जादू टोना नहीं एक दिन जब वो मार रहा था ना तो आपके बेटे ने देखा फिर जो भी किया आपके बेटे ने किया विश्नु बाबू ने उनको दो चाटे लगाए किकी वो बात नहीं सुन रहे थे ना तो पहले समझाया फिर विश्नु बाबू को बहुत गुस्सा आ गया मुझे पहले बहुत दुख हुआ कि मेरे पती को आपके बेटे ने मारा है लेकिन फिर अना उन्होंने दो बात बोदी थी उसे सुनने के बाद मेरे पती ने तो पीनाई छोड़ दिया अभी बहुत अच्छे से रहता है आपके बेटे ने तो मेरा संसार बसा दिया अब मैं बहुत खुश हूँ इतना अच्छा काम करने के पास विष्ण बाबुने तो पुण्य कमा लिया लिखी नाशिर्वात के अलावा मैं तो उनको कुछ और दे नहीं सकती ना इतना चाहतियों कि विष्ण बाबु हमेशा खुश रहे हारा थिंस्पल्साइब दो शब्र कहेंगे लिए बाइडियर स्टुडेंट्स कॉलेज हर स्टुडेंट्स के लिए सुनेरा और उत्तम समय होता है ऐसा पल जो कभी न भूला जा सके बस एकी बात कहूंगा जब आप लोग यहां से पास होके बाहरी दुनिया में कदम रखते हैं तो खुशी के साथ-साथ कुछ यादे भी छोड़ जाते हैं जो हमें बहुत कम देती हैं हमें पता है कि अब आप लोग लोड कर वापस नहीं आएंगे हलाकि साथ में रहते हैं तो कभी लड़ते हैं जगड़ते हैं तब पता नहीं होता कि एक रोज हम लोग बिछड़ जाएंगे और जब बिछड़ते हैं तो हमें बहुत दुख होता है हमारी दिले इच्छा है कि आप जहां भी रहें खुश रहें और अपनी जिन्दगी को सबारें मेरी धेरो शुब काम नहीं प्रोग्राम में प्रिंस्पल ने अच्छा भाशन दिया यार इतनी अच्छी बाते बोलके मुझे भी अच्छार हो रहा है इसके पास दिमाग नहीं है लेकिन बोला अच्छा अच्छा मैं जागर इसे डॉप करके आता है आज आखरी दिनी वह शादी करके भी जा रही है अर लगिन की तर भी एफ किया है लेकिन आप पता चलेगा कि कौन रहेगा और कौन जाएगा ठीक अजा उसे छोड़के आजा लेकिन जल्दी आना अब बोल विश्णू जल्दी कौन जाजा यहां जगणा हो रहा है अमू लीचे उतरो तुम यहीं से घर चली जाओ विश्णू जब तक तुम नहीं होगे मैं घर नहीं जाओंगे तू के छोटी बच्ची है कल तेरी शादी होगी तो जाना पड़े गना के लिए यहां से अब क्या है जब तक तुम नहीं करने जाओंगे यहीं इतिसार करूंगे विश्णू क्या हुआ किसने मारा हम यहां बैठे हुए थे वो लोग आकर मारने लगे बस यहीं पर सब खतल कर दो उस दिन मेरे पापा ने माफी मांगी थी आज मैं माफी मांगता हूं जो हुआ वो सब भुला दो चल सुबू हॉस्पिटल चल हॉस्पिटल कहना होता तु तुझे क्यों बुलाता है उनसे वक्तना बदला गेना है मुझे आजा तू भी दो चा हा मा बोलो मा अरे कहां है बेटा अब तक घर क्यों नहीं आया तू लास्टे है ना तो फ्रेंड्स लोगोंने पाटी रखी है उनके साथ ही हूं क्यों रे कल उसकी शादी है उसे दुलहन बनना है तुझे कुछ याद भी रहता है या नहीं और आज तू अपने दोस्तों के अबर आज लास्टे है ना तो पार्टी अन्य वो रास्ते में है आहीं रहे है वैं तू पागल हो गई है क्या तुझे घर जाने के लिए बोला था ना नहीं क्यों नहीं अभी तक मैंने भी कहा था ना कि जब तब तुम मुल्याओगे में घर नहीं जाओगे से पागल जैसी बाते मत कर कितनी रात हो गई है तेरा यह सब करने का मतलब क्या आखिर चाती क्या है तू मतलब का थे सवाह ही ने ता ना यह जानते थी कि इन सरोगा ऑगी देखो ऐसी बाते मत करें मेरे आखों में आसु आ रहे है बारिश हो रही है इस पर पता नहीं चल रहा है हाँ बारिश हो रही है तो तुम्हेरी कैसे पता चलेगा बुझे यह चादी नहीं करने का दिश्णू मुझे यह दूबल है तुम्हें नहीं कहा था ना कि हम इस चीज़ में खुशी मिले हमें वही करनी चाहिए प्र पर ले कर जाओं अगर हमारे बीच में तेरे पापा तेरा भाई या कोई रिश्दार आता तो लेकर चला भी जा अगर तो चली जाएगी तो वो ये बर्दाश्ट नहीं कर पाएगे अगर मैं चला गया तो उन्हें कुछ फर्थ नहीं पड़ेगा अगर तू चली गई तो मर जाएगे वो तुझे जितना प्यार करते हैं न वो उसके सामने हमारा प्यार बहुत छोटा है ये दो दिन जो भी होता है तुबस चुप चाप लें मेरी बात मान ले अब जाएगे कि कहां चले गई थे तुम दोनों सुबा तुम्हारी शादी है कुछ याद रहता है जाओ जल्दी से कपड़े बदलो खाना भी खालो एई तुझे अलग से बनूं क्या जा कपड़े बदल हाँ हाँ बोलवाई हाँ आ रहा हूं अरे ये लीजे कावल लेजे आप भी आ गए अब आप जैसे ही बाहर गई ना पच्चे तब ही आ गए थे ये लीजे कब तक मुझे इस तरह बेज़त करता रहेगा आज करता कहीं काफ मेरी किस्पर खराब सी जो तू मेरे घर में पैदा हुआ क्या सर आप पुलिस टेशन के कंपाउंड में इस तरह इसको मार रहा है इसे मारू पीटू काटू क्या करू मेरी समझ भी नहीं आ रहा अरे डिगरी वाले बच्चे समझ कर बार वाले ने इसे शराब देने से मोना किया तो इसने मेरा आधार काट दिखा दिखा दिया रही लेकिन यह पहले लड़का है जो आधार काट दिखा के दारू पी रहा है इसे तो यहां पर आपका एक साइन चाहिए छोड़ी सी फॉर्मेलिटी है मुझे नहीं पता था कि यह आपका बेटा है वरना इससे मैं खुद आकर घर छोड़के जाता माफ कीजएगा सर क्या बात है सर आज तक आपने इतनी इज़त किसी को नहीं दे फिर इनको कैसे दे अरे तुम यहां नाया हो तुम्हें कुछ पता नहीं है इस गाउं में इनकी बहुत ज़्यादा इज़त है हर गाउंवाला इन्हें अच्छी तरीके से जानता है इन्होंने हर किसी की बहु नहीं है इस गाउं में तुम्हें पता नहीं ऐसे इंसान बड़ी मुश्मिल से मिलते हैं नमस्कार साहब सत्यवती सत्यवती क्या हुआ जी उससे कैदों की दो दिन तक घर में नहीं आएगा यह क्या कह रहे हैं आप वो क्यों नहीं आ सकता है जो बोला वो करो यह क्या भाई साहब घर में शुप काम हो रहा है और आप इसे अंजर नहीं आने दे रहे हैं जब तक वो सामने होगा मेरे लिए कोई वीशुप काम करना संभब नहीं होगा जिन्दगी में आज तक कभी पुलिस टेशन का मून ही देखा था पर इसकी वज़े से जाना पड़ा बोल दो इसको दो दिन तक मेरी नजरों के सामने ना है कि अखिर प्रॉब्लम क्या है मैं क्यों नहीं आसकता बताये क्यों नहीं आ सकता मेरा घर नहीं है क्या इसको लाकर आपके घर पर रख दिया महरानी की तरह बड़ा किया तब भी मैंने कुछ नहीं बोला इसकी शादी करवाके आप मुझे घर से बाहर निकालना चाहरे हैं आपको शादी करवानिये तो बाहर जाकर करवाइए मैं यहीं रहूंगा अपने पिता जी से कोई इस तरह बात करता है क्या क्यों मैं मानू आपकी बात बच्पन से यह से हमारे सपर बैठा कर चले गए और आप लोग वहां हनीमून अब आगल सा हो गया हूं और सब इसको ही सपोर्ट करते हैं मो बंद रख अपना एक शब्द और नहीं बोलना चल निकल यहां से निकल जा अरे साथ जी लड़के वाले आ गए है क्या विष्णू कुछ बात करने के लिए बुलाया था ना ए मैं कुछ पूछ रहा हूं बोलता क्यों नहीं समझ गया अब तक तो तूने उसे रोलाया अब वो जा रही है तो तू रो रहा है हेई, यहां बैठकर अके लिए रोने से कुछ नहीं होगा, जिसके लिए अपने आशू बहार आ है ना, उसके सामने जाके बहाँ हलो, क्या रहे, तेरे घर में आज, शादी होने वाली है ना, लेकिन क्या है कि, मंगल सूत्र से शादी नहीं होती, शादी के लिए ना, तुलहन भी मौजूद होनी चाहिए, और तुझे पता है कि, इस वक्त तुलहन कहां पर है, है, क्या बक्वास कर रहा है तू, बक्वास तस मिनट के अंदर अगर तू नारियिल की खान पर नहीं आया ना, इसको काट के टुकुडे-टुकुडे कर देंगे तेरी परिस्थिती में समझ गया तेरा दिमाग कुछ और बोल रहा है और दिल कुछ और बोल रहा है तेरे दिमाग में ये चल रहा है कि मैं किसी भी तरह जल्दी से इन दोनों की शादी करवा दूँ जो बच्चे बच्पन से एक साथ रहे उनके प्यार को समझ कर उन दोनों को एक करदू ये दिल में चल रहा है देख दिमाग और दिल दोनों पास-पास होते हैं लेकिन एक दूसरे को कभी देख नहीं पाते एक को जो अच्छा लगता है दूसरे को नहीं लेकिन जो दिल को अच्छा लगे वो काम करने से मन को शांती मिलती है शादी के लिए भी एक गंटा बाकी है तब तक अच्छे से सोच ले अरे वो बात नहीं है मैं तेरा दर्द समझता हूँ या लेकिन एक बात याद रखना, जब युद्ध की शुरुआत होती है, तो आर्या पार यही फैसला होता है, बीच में कुछ नहीं होता तुम लोगों को मुझसे प्राब्लम है, तो मुझसे लड़ो ना, लेकिन तुम लोगों को एक बात समझ में नहीं आए, अगर मुझसे इसकी शादी नहीं हो रही है, तो तुम लोगों से ज़्यादा गुसा तो मुझे अपने पापा पर आ रहा है, मारना है तो मुझे मारो, उसे चुप-चाप छोड़ दो इसने मेरी दबंग गई और तुमने मेरे सिर पर दाग दिया है दोनों को एक साथ ही मारूंगा अरे तुझे बदला लेना है तो एक पैकेट सिर्ट जला कर मेरे सर पर बुझा दे मेरी बात मान उसकी एक गंटे में शादी है और मेरे पापा यह सब बरदाश्ट नहीं कर पाएंगे प्लीज विश्णू अभी भी एक बार सोच लो मुझे यह शादी नहीं करनी मैं कितना भी चाहूं तुम्हारे बिना नहीं रह पाऊंगी अरे भागा लोगा है क्या तू वहां पुरी फैमिली वेट कर रही है और तू यहां बगवास कर रही है जाओ आपर मेरी बात कोई सबश्था ही नहीं को शादी करूँ इससे तो अच्छा होगा कि मैं पी जान दे दू सुनिए प्लीस आप मुझे मार दीजी मुझे जान से अरे मेजे परशाद मत करो प्लीस अम्मो मेरी बात सुन चली जाओ आप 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 मों आप में तो अरे में अच्छा है क्या रोड़ पात समझ में नी आती क्या रहते की अ हृँ आप हुआ हम चलो शादी का टाइम हो रहा है मुझे भी कहीं जाना है यह क्या बात हुई मैं इतने पैसे खर्च करके यहां पर आया हूं और तुम लोग अपना सेट्लमेंट करने में लगे हुए कर दो तेरी तो करके आया है इसको यहां लेकर क्यों अब बोर इसे कि शादी कर ले या फिर तुरी इसे छोड़कर आएगा बेटा जाओ बेटा जाकर शादी कर लो नहीं कैसे मार रहा है इस पेसमें नहीं जाओंगे उचे मार दीजिए मुझी शादी नहीं करने तुम्हें मैं घर्लिक होग我不知道 म सब लोग तरिया लोग दिख सब maior ने इसुप सर्विस नेख़ हो गई प्लिजध मैरी बात माननों सब लोग तेरी रहा देख रहे होंगें तू मेरी माननों लोग मुझे दूंग ले चलो तू बात माने यह नहीं अगर मेरी बात नहीं मानेगी तो सिर्फ हम दोनों खुश होंगे और बात मान लेगी तो हमारा पूरा परिवार खुश होगा सोच ले तुझे क्या करना है हुआ हाहा वाहा हुआ हा था और दो पर यह क्या है अरे तो जो ज़ब लड़का है वो यह फ्लक्सी में क्यों नहीं है हँआ वाई अपीड अव्छेंट बोट्मीन लव और मरी में आप से पूछो न दर जाओ जाके लड़की के बाप से पूचो ना तुझे रास्ता तो नहीं बता लेकिन तरीक्या बता दिया मैं तुझे बेक्सपोर्म रेवाट दूगा अब तुझा तुझा बेटा अगर तेरे ज़ते आद्मियों तो गूगल की जरूरती नहीं है अल्ड़न, अल्ड़न, अल्ड़न इस शादी से आपको कोई रिलेशन है क्या अरे कैसी बात कर रहे हो, मेरे घर पर आकर मुझसे ही पूछ रहे हो कौन हूँ मैं दुले का बाप हूँ भाई मैं इनसे बात करता हूँ, तुम शान्त रहना, मैं समझा देता हूँ ठीक है और इन्हें बेस्ट लवर का अवार्ड भी दे चुना है, आप देख रहे हैं ना, दर असल में हुआ ये था फोटो में तो दिख रहा है कि ये दुनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, अरे बेवड़ा कहीं का, इसे लगा कि दिखा देखा तो मैं विश्वास कर लूँगा, शेकर जी ने उसे पाला पोसा है, ये दुनों बचपन से ही एक साथ पले बढ़े हैं, इसलिए प्लोज फो कैसा शक करेंगे तो कैसे चलेगा, अमेरिका के कॉलेज में जहां मेरा बेटा पढ़ता था, महां क्या-क्या चलता है, आपको उसके बारे में पता नहीं है, अरे मुझे कोई बुला रहा है जाता हूँ, मुझे कैसे भी करके ये शादी रोक नहीं है, यहां कुछ न कुछ जरूर है, अरे, अमेरिका से पढ़कर आया है, इसलिए इतना चिपक कर फोटो खिचवाया है, अमेरिका में ऐसा ही होता है, तू चिंता मत कर, मेरी बात सुन, कोशिश करते रहना, आप फुल सपोर्ट कर रहे हो ना, मैं फुल बोतल पी के ये शादी जरूर रखूँगा, मैं आपको बेस्ट सपोर्टिंग अवार्ड जरूर दूगा, अब देखते रहो क्या करता हूं, मुझे एक छोटी सी इंफॉर्मेशन चाहिए, कैसी इंफॉर्मेशन, आपका इशादी से कोई संब्द है क्या है, अरे क्यों नहीं है, लड़की का बाप मैं ही हूं, आपके पास दिमाग नहीं है क्या, लगता कोमन सेंस भी नहीं है, मेरे फोन को देखो, साब समझ में आ जाएगा, हूं, अहां, तुम्हारे पास दारू है क्या, फूल बादा ले, चलो मेरे से, अहां, चलो, अरे, वो दोनो एक दूसरे को पसंद करते हैं, यह बात मुझे नहीं प अरे, इस में जानने की क्या बाद है, उन्हें बेस्ट लवर्स का अवाड में नहीं दिया है, और मैं आपके हाथ जोड़ता हूं, इन दोनों को कैसे भी करके मिलाना है, सार, चाहिए तो आपको फूल बाटाव दूंगा, सार, आभी पार्टनर सपोर्टिंग रूल का अव यह क्या सर, बेटी की जादी है तो खुश होना चाहिए आपको, ऐसे मू लटका के क्यों खड़े हैं, अरे मैं करूं तो क्या करूं, मेरी बेटी को वो विष्णू बहुत पसंद है, लेकिन दवाव में मैं उसकी साधी कहीं और कर रहा हूं, अरे तो फिर बेटी जीसे पस करते हैं, लेकिन क्या? मेरे दोस्त को ना, पैसों, पैसों की लालच है, मैं जादा दहस नहीं दे सकता ना, इसलिए उसने कहा कि वो ऐसी जग़ शादी करेगा, जाहां से उसे जादा दहस मिलेगा, इसलिए उसने ये रिष्टा ढूंडा, ये जानते हैं, वेबी की मेरी ब मेरी बेटे से कितना प्यार करती है, मैं कुछ भी नहीं कर पा रहा हूं, उसका बाप हो कहीं तो उसकी शादी करनी है, इसलिए मैं मान गया, इसलिए दूख मिटाने के लिए अब दारु भी रह ना, जब चाल, जब, जब ओ, या, जब, जब अरे तु कैसे बात कर रहा है शेखर जी की लड़की है आप चुप रही है आप और आपके शेखर इनका बेटा उस लड़की से प्यार करता है उससे शादी करेंगे तो दहेश नहीं मिलेगा इसलिए इन्हों ने हमें बेवकूप बनाया तो आगया बेटा अखिर हुआ क्या था इसे कहां लेकर चला गया था तू आण्टी इतना इमोशन क्रियेट करने की ज़रूरत नहीं है यह जिससे प्यार करती है उसे मंदप में लेकर आई है और आप ऐसे नाटक कर रहे हैं जैसे आपको कुछ पता ही नहीं और इन्होंने कुछ जानते हुए हमें बेवकूप बना दिया और आप दिन रास शेखर जी का नाम लेते हैं यह हैं वो बड़े आद्मी अरे नहीं देखो बेटा चारा इज़त से बात करें अरे मैं तुझे क्या इससे तूँ तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे पापा का कॉलर पकड़ने की क्या समस्ता तूने मेरे पापा की बहुत इज़त है यहां सुन बेटा तुझे बता नहीं होगा कि तुझे आखिर ले कहा गया था बोल तुझे मेरी कसम है बेटा अगर भाग कर ही जाना होता ए बोलने देना लेकिन मेरी उज़त के लिए इसने अम्मू को न जाने कितना डाटा और इस बात के लिए से समझाया भी कितना जानती हो अगर इसे लेकर जाना होता तो तुने जब चाटा मारा था तभी अम्मू को साथ में लेकर घर से जा सकता था ना अगर भागना होता तुम मेरे दोस्त को इस तरह ढखेंता नहीं हो अरे मेरी इज़त रखने के लिए शादी करवाना चाहरा है और मैं अपनी इज़त रखने के लिए ही ये शादी करवा रहा हूँ ये मेरी गलती है बड़ापन वो नहीं है जो मेरे सफेद कपड़े दिखकर लोग मुझे इज़त दे इसकी तरह बड़ा दिल होना चाहिए क्यों बेटा इतना कुछ होने के बाद में तोने मुझे कुछ क्यों नहीं बताया ये सब इस वत क्यों एक बात तो मेरी समझ में आगे कि आप लोग मेरी शादी इससे करवा देंगे अगर आप लोगों का फेमिली ड्रामा हो गया हो तो पूरी फेमिली के जाथ एक सेल्फी ले लूँ गया है आखर में हम जिस कॉलेज में पढ़े थे वहीं जॉब लग गई लेकिन मेरी नहीं गुद मारिंग सर्व गुद मारिंग बेटा क्यों रहे जब मैं बोल रहा था तो अच्छे से पढ़ाई कर लेता तो आज कॉलेज में नौकरी कर रहा होता ना सर क्या बात है चपल का कलर बदल गया शौप भी बदल दी क्या अरे तुझे भी पता है अब सब को पता चल गया पापा खेती में दस लाग रुपे का मुनाफ़ा हुआ है दो लाग खार्च हो गया और आठ लाग उन्हों ने आपको देने के लिए कि लिए कि क्यों सामाज जी क्या बात है बहुत खेती बाड़ी करके अच्छा खासा माल कमाया है आपके साथ पेक पेक मार रहा हूँ और खाने के लिए माने जो मच्छी बनाईए वो भी लेकर आया हूँ और इससे अच्छा हैपी मुमेंट और क्या हो सकता है विश्व विजेता सिकंदर भी इस तरह कभी खुश नहीं र होगा तो जल्प उठाए ग्लास